हलो अस्टुडेंट्स, वेलकम टू यू एट इजलिंग्ली सोलूशन एनिजी वे अफ लर्निंग आज के इस वीडियो में हम लोग फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस को समझेंगे अच्छी तरह से इसके अस्टुचर को और परते एक अस्टुचर का एक्जामपल हिंदी एक्जामपल यानि हिंदी सेंटेंस को इंग्लिप में ट्रांसलेट करने का तरीका हम लोग समझेंगे और यह मेरा टेंस सीरीज का वीडियो है जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि पूरा का पूरा टेंस हम लोग complete करेंगे एक एक करके और इससे पहले मैंने इससे पहले जितने भी टेंसेज आते हैं सबका वीडियो मैंने upload कर दिया है चैनल पर तो उन वीडियोज को भी आप जा कर देख सकते हैं जैसे कि एक वीडियो है उसमें present का चारो टें है indifferent continuous perfect और perfect continuous और दूसरा वीडियो जो है उसमें past के टेंसेज है और past का दो पार्ट में मैंने किया है दो तिन पार्ट में एक में दो टेंस है और एक में एक टेंस है फिर एक में एक टेंस है ऐसे है तो उससारे वीडियो जो भी है उनका मैं लिंक इस वीडियो के description में दे द और फुचर का इन्डिफिनिट है इस वीडियो में सिर्फ और उसके बाद आगे के टेंसे हम लोग लूग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे तो आए है स्टाट करते हैं जैसा कि आप जानते भी होंगे कि future indefinite जो है या simple future tense तो इस tense का पाचान होता है गागेगी यानि इस tense के हिंदी sentences के अंत में गागेगी होते हैं तो आई अब देखते हैं कि affirmative का इसका structure की इस से होता है तो affirmative में सबसे पहले तो subject होता है उसके बाद will या cell उसके बाद भर्ब का भीवन और object और फिर या other word रहेगा तो देखिए थोड़ा सा हम will और cell का यूज को यहाँ पर समझेंगे देखिए जो third person singular number subjects है जैसे कि he है see it या कोई भी name है ठीक है तो यह सारे जो subjects है या कोई भी singular subject हो तो इन सभी subject के साथ हम लोग will का यूज करते हैं will और जो भी plural subjects है जैसे कि plural में आपको आई आई तो plural नहीं है लेकिन इसके साथ भी cell का यूज होगा और we you और they या कोई भी plural subject के साथ है ठीक है cell का यूज होगा ऐसा traditional grammar में आपको लिखा हुआ मिलेगा लेकिन अब modern grammarians ने क्या किया है कि सिर्फ I और we के साथ cell का यूज कर रहे हैं लेकिन बाकी सब के साथ will का ही यूज देखने को आज कल जो books grammar के मिल रही है उनमें देखने को मिल रहा है कि प्राया सब के साथ will का ही यूज हो रहा है I और we को फिर भी I और we के साथ तो will का यूज नहीं करना चाहिए और I और V के साथ भी Will कायूज कुछ बुक्स में मिल रहा है अब देखिए आगे हम समझेंगे कि किन परिष्थितियों में एक थोड़ा सा important बात है यानि किन परिष्थितियों में I का और V के साथ Will कायूज होता है और He और C के साथ Sell कायूज होता है तो देखिए जैसे कि एक एक जामपल आपको हम दिखा देते हैं तो यह different चीज है बहुत important चीज है जैसे कोई sentence आपको लिखावा मिलता है कि वह वह अवस्य जाएगा यानि future के तरफ इंडिकेट करेगा future को denote करेगा और उसमें अवस्य word लगा रहेगा ऐसे तो अवस्य का must होता है लेकिन वह future का sense denote नहीं करता है वह अवस्य जाएगा या वह अवस्य खेलेगा या घुमेगा जो भी रहेगा तो वहाँ पर क्या होता है he he के साथ sell का यूज़ करेगे यानि ultra यूज़ करेगे he shall go वह अवस्य जाएगा he shall go अब यदि रहेगा कि मैं अवस्य जाऊँगा तो I will go I के साथ will का यूज़ हो जाएगा तो इस तरह के sentences में ही इस तरह उल्टा यूज़ opposite मदलब यूज़ किया जाता है मैं अवस्य जाऊँगा तो I will go वह अवस्य जाएगा he shall go तो चलिए इसमें आब आगे बढ़ते हैं अब इसका example देखिए है कि वह एक car खरीदेगा he will buy ये car यानि सबसे पहले इसमें subject हो गया उसके बाद ये will हो गया उसके बाद verb का ये भीवन है और ये object है he will buy ये car negative का structure होता है subject plus will या cell plus में उसके बाद not हो जाएगा verb का भीवन फिर object या other word रहेगा जैसे हम लोग या काम नहीं करेंगे we shall not do this work we shall not do this work और आगे देखते हैं आगे है interrogative तो interrogative में जैसा कि आप जानते हैं कि जो भी helping verb होते हैं वो beginning में हो जाते हैं तो will या cell को पहले लिखेंगे उसके बाद subject लिखेंगे उसके बाद verb का भीवन फिर object या other word ठीक है जैसे example है कि क्या तुम मेरी सहायता करोगे will you help me पहले will है उसके बाद you help यानि भर्ब का भीवन और me ये object है will you help me लास्ट में question mark उसके बाद wh question जो है wh question में सबसे पहले wh word हो जाएगा उसके बाद helping verb will yourself फिर subject और फिर भर्ब का भीवन फिर object या other word जैसे तुम अब क्या करोगे यहाँ पे अब क्या है यह ow है other word है ठीक है what will you do now यहाँ जैसा कि अब देख रहे है कोई भी object नहीं है यानि सबसे पहले wh word उसके बाद helping verb फिर subject फिर यह भर्ब का भीवन आ गया और फिर यह other word आ गया ठीक है तो मैं आशा करता हूँ कि आप इस tense को अच्छी तरह से समझ चुके होंगे और आप आगे जिस तरह का भी वीडियो चाहिए हो NCRT का खास करके तो आप comment में डिमांड कर सकते हैं मैं उस chapter पर आवस्य ही वीडियो बनाऊंगा या उस content पर आवस्य ही वीडियो बनाऊंगा तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत आपको धन्यवाद देखते रहिए Easily English Solution मिलते हैं